दोस्तो बॉलिवूड में सुनिल शेटी ने अपनी एक अलग ही पहचान बनाई हैं। अपनी केरियर की शुरुवात में इनका बॉलिवूड इंडस्ट्री में किसी ने भी साथ नहीं दिया था। यहां तक की कोई भी अपनीतरी इनके साथ फिल्म करने को तियार नहीं थी। लेकिन उनकी डेब्यू फिल्म में अपने के लिए दिव्या भारती राजी हो गई और यह फिल्म दर्शकों को खुब पसंद आई। बॉलिवूड के बाकी अपनेताओ की तरह ही सुनिल सिट्टी का दोर भी काफी उतार चड़ा वाला रहा है। एक समय ऐसा भी था जब ये एक एक्षन हीरो के रूप में सबके दिलों पर चा गए थे। उस समय इन्होंने दिग्ज अबिनेताओ को भी पीछे छोड़ दिया था। लेकिन एक समय ऐसा आया जब इनकी कैई फिल्मे ऐसफल हो रही थी। और बॉलिवूड में कोई भी निर्देशक फिल्म बनाने का रिस्क नहीं लेना चाता था। सुनिल सेटी का केरियर लगबग डूबने की कगार पर था। लेकिन उसी समय बॉलिवूड के एक लोगपिरिय अबिनिता ने इनकी मदद की और इंडस्ट्री में दोबारा अपने आपको इस्थाफित करने का मौका दिया। यह महान अभिनेत और कोई नहीं बलकी अजय देवगन थे। अक्षे कुमार और सुनिल सेटी स्टार फिल्म मोहरा तो लगबग सभी फैंस ने देखी ही होगी। पहले सुनिल सेटी वाला यह रोल अजय देवगन करने वाले थे। लेकिन अजय ने फिल्मेकर से इस रोल के लिए सुनिल सेटी के नाम का सुचाप दिया। आखिर में फिल्म निर्माता मान गए और यह रोल सुनिल सेटी को मिल गया। बलोकबास्टर फिल्म मोहरा में सुनिल सेटी की किरदार को खूब पसंद किया गया। इस फिल्म की अपार सफलता के बाद निर्माताओं ने सुनिल सेटी के लिए फिल्मों की जड़ी लगा दी। इसके बाद सुनिल सेटी और रक्षिकुमार की जोडी को के फिल्मों में देखा गया और वो फिल्में काफी हद तक सफल साबित हुई।